आज के इस वीडियो में बात करने वाले कैसे आपका गूगल में बिज़नेस सस्पेंड हो जाता है तो कैसे उसे रिकवर कर सकते हैं, क्योंकि हमें बहुत सारे कमेंट में क्वेश्चन आ रहे थे कि बहुत सारे जो ऐसे यूज़र हैं जिनका गूगल में बिज़नेस सस्पेंड हो गया, वो बार बार ट्राई कर रहे हैं रिकवर करने के लिए, वो लेकिन रिकवर नहीं हो पा रहा है। तो इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या इशू होता है, क्यों रिकवर नहीं हो पाता, या फिर आपका गूगल में बिज़नेस अगर सस्पेंड होता है तो इसके पीछे क्या रीज़न है, किस वजह से वो सस्पेंड होता है और रिकवर करने का क्या तरीका है, इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो हमारे वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा। आपने हमारे चैनल को अगर Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर Subscribe करें और बेल के भी आइकन को प्रेस करें। चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसे मैंने बात किया कि हमें बहुत सारे कमेंट आए थे, बहुत सारे कमेंट में लोग पूछते हैं कि उनका गूगल में बिज़नेस सस्पेंड हो गया, वो रिकवर नहीं हो रहा। तो बेसिक सी चीज़ है कि गूगल में बिज़नेस तभी आपका सस्पेंड होता है जब आप गूगल के जो भी गाइडलाइन है, जो गूगल में बिज़नेस का जो गाइडलाइन है लिस्टिंग क्रिएट करने के लिए, उसको आप फॉलो नहीं करते, उसको वॉयलेट करते हैं, या फिर कोई भी ऐसा आप तरीका यूज़ करते हैं जो कि गूगल के गाइडलाइन के अगेंस्ट होता है, तो इस वजह से आपका Google my business listing suspend होता है। ये बेसिक सा तरीका होगा कि Google my business listing suspend क्यों होता है। तो बहुत सारे जो गाइडलाइन है गूगल ने एक प्रोवाइड करके रखा हुआ है, उसको आपको फॉलो करना ज़रूरी है, क्योंकि गूगल ने जो भी गाइडलाइन बनाया है इसके पीछे एक रीज़न है उनका, क्योंकि गूगल भी चाहता है कि उनके गूगल my business listing को वही लोग यूज़ करें जो कि जेन्युइन हो, उनका जेन्युइन अगर बिजनेस है। क्योंकि कोई भी लिस्टिंग ऐसे ही जाके अगर क्रिएट करता है तो गूगल में लिस्टिंग पे जब भी कोई भी यूज़र किसी सर्विस से रिलेटेड अगर सर्च करता है, उनको अगर लिस्टिंग वहाँ दिखाता है, तो जो भी यूज़र अगर सर्च करता है तो उन्हें अच्छा एक सर्विस प्रोवाइड नहीं हो पाएगा। तो इसलिए गूगल ऐसे गाइडलाइन को क्रिएट करता है, गूगल इन चीज़ों का ध्यान रखता है कि जब भी यूज़र किसी लोकल बिजनेस को अगर सर्च करता है तो उन्हें एक ऑथेंटिक एक बिजनेस हो, ताकि वो अपने जो भी कस्टमर है उनको अच्छा एक सर्विस प्रोवाइड कर सके। तो इसलिए गूगल भी चाहता है कि जेन्युइन जो भी बिज़नेस ऑनर है या बिज़नेस लिस्टिंग है उनको ही वो क्रिएट करना चाहता है। तो इसलिए गूगल चाहता है कि जो भी उसके गाइडलाइन है उसको लोग फॉलो करें, क्योंकि अगर फॉलो नहीं करते हैं तो गूगल इस वजह से लिस्टिंग को सस्पेंड करता है। गूगल के नज़र में लगता है कि जो उनका लिस्टिंग है वो ऑथेंटिक नहीं है, ऑथेंटिक यूज़र के लिए सही नहीं है, या फिर बहुत सारे उन्होंने कीवर्ड स्टफिंग या बहुत ऐसी चीज़ें करके रखते हैं जिसकी वजह से उनका लिस्टिंग सस्पेंड होता है। क्यों गूगल में बिजनेस लिस्टिंग सस्पेंड होता है, इसके क्या-क्या और रीज़न है, इसके बारे में मैंने डिटेल में एक वीडियो बना के रखा हुआ है, आपको लिंक आई बटन में मिल जाएगा, आप जाके वहाँ पे क्लिक करके इसके रीज़न को पहले समझिए कि क्या-क्या रीज़न है, Google my business listing suspend होने क्या-क्या रीज़न है। इस रीज़न को अगर आप समझ लेते हैं तो आप जब भी अपना गूगल my business listing अगर क्रिएट करते हो तो उन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका Google my business listing suspend नहीं होगा। तो पहले आपको यही ट्राई करना है कि आप अपना जो भी लिस्टिंग क्रिएट कर रहे हैं सारे गाइडलाइन को फॉलो करते हुए क्रिएट कीजिए, क्योंकि अगर आप नहीं फॉलो करेंगे तो बिल्कुल है निश्चित है कि गूगल आपके लिस्टिंग को सस्पेंड करेगा।
अब हम बात कर लेते हैं कि समटाइम कभी-कभी क्या होता है कि आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग अगर सस्पेंड हो गया है तो सस्पेंड होने की बेसिकली दो कैटेगरी होते हैं। पहला जो कैटेगरी है, एक सॉफ्ट सस्पेंशन होता है, एक हार्ड सस्पेंशन होता है। तो बेसिकली अगर हम सॉफ्ट सस्पेंशन के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप अपने गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग को अगर सस्पेंड भी हो गया है तो उसे रिकवर कर सकते हैं। लेकिन अगर हार्ड सस्पेंशन के बारे में बात करें तो गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग अगर आपका सस्पेंड हो गया, हार्ड सस्पेंशन हुआ है, आप वहाँ पे उसे रिकवर नहीं कर सकते हैं। ऐसे आप समझ सकते हैं कि आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग सॉफ्ट सस्पेंशन हुआ है या फिर हार्ड सस्पेंशन हुआ है। तो बहुत ही आसान तरीका है इसको आपको समझने के लिए। ये देखना होगा, अपने गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग में जाना होगा और देखना होगा कि आपका जो भी गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग है वो गूगल सर्च में या गूगल मैप में शो कर रहा है कि नहीं, विजिबल हो रहा है नहीं आपके कस्टमर को। अगर वो विजिबल हो रहा है सस्पेंड होने के बावजूद भी, तो इसका मतलब कि आपका वो गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग सॉफ्ट सस्पेंशन हुआ है, ठीक है। अगर आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग कहीं भी गूगल मैप में या गूगल सर्च में आपके यूज़र को, आपके ऑडियंस को अगर नहीं दिखा रहा है तो इसका मतलब कि आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग हार्ड सस्पेंशन हुआ है। अगर आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग अगर सॉफ्ट सस्पेंशन होता है तो आप गूगल के री इंस्टेटमेंट फॉर्म को फिल करके उसे फिर से रिकवर कर सकते हैं। गूगल के री इंस्टेटमेंट फॉर्म को फिल करने के लिए गूगल आपसे आपके बिज़नेस के रिलेटेड कुछ डिटेल मांगता है, कुछ डॉक्यूमेंट मांगता है और कुछ इमेजेस आपसे मांगता है कि आपका बिज़नेस वो चेक करना चाहता है कि जेन्युइन है या नहीं है, या आपके बिज़नेस का यहाँ तक कि वो आपके जो भी गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग है उससे रिलेटेड उसका यूआरएल भी मांगता है ताकि वो उसे वेरीफाई कर सके कि किस वजह से आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग अगर सस्पेंड होता है। वो वेरीफाई करने के बाद ही आपको वो आपके गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग को अनसस्पेंड करेंगे। क्योंकि अगर आपके गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग को अगर वेरीफाई करता है, उन्हें जेन्युइन नहीं लगता, तो वो आपके सस्पेंशन को रिमूव नहीं करेंगे। तो इन चीज़ों का आप ध्यान ज़रूर रखें कि जब भी आप फॉर्म फिल कर रहे हैं, एक एक स्टेप को बहुत अच्छे से बारीकी से आप रीड करके उसे फिल करें। अगर आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग अगर हार्ड सस्पेंशन हो गया है तो आप चाहे गूगल के रिइंस्टेटमेंट फॉर्म को भी अगर फिल कर लेते हैं, लेकिन तभी भी आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग रिकवर नहीं होगा। तो इन चीज़ों का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा कि कि अगर आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग अगर सस्पेंड हो गया है तो पहले आप ज़रूर चेक करें कि वो सॉफ्ट सस्पेंशन है या फिर हार्ड सस्पेंशन है। अगर सॉफ्ट सस्पेंशन है तो आप अपने बिज़नेस से रिलेटेड डिटेल को प्रोवाइड करके गूगल आपसे ज़रूर कांटेक्ट करेगा अगर फॉर्म फिल करते हैं। भले उनको हो सकता है कि एक वीक से ज़्यादा भी टाइम लग सकता है, लेकिन आपका गूगल में बिज़नेस लिस्टिंग रिकवर ज़रूर हो जाएगा। लेकिन अगर हार्ड सस्पेंशन हुआ है तो वो बिल्कुल रिकवर नहीं होगा। तो हो सकता है कि आपने मुझे जो कमेंट किया था, कमेंट में जो भी क्वेश्चन पूछे थे उससे रिलेटेड आपको सारे डिटेल यहाँ पे मिल गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल के भी आइकन को प्रेस करें। Thank you so much.